Hi, welcome to my channel. इस वीडियो में सॉल्व करेंगे question number 18। The height of a right circular cylinder is 10.5 metre. तो एक Right Circular Cylinder का जो हाइट है वो दे दिया है 10.5 metre. Okay, this is the height. करा है कि थ्री टाइम्स, थ्री टाइम्स करेंगे मतलब तीन गुना करेंगे the sum of the areas of its two circular faces. इसके बताइए सिलेंडर के टू सर्कुलर फेसेस कौन कौन होते हैं। तो आप यहाँ देख सकते हैं कि एक सर्कुलर फेस है आपका ये, और दूसरा सर्कुलर फेस है उसके बेस वाला, बॉटम वाला, मतलब ये। इन दोनों के एरियाज निकालेंगे यदि हम एरिया निकालेंगे और तीन गुना कर देंगे यदि, ठीक है, वही बोला है ना, करेंगे थ्री टाइम्स, तीन गुना यदि कर दें तो sum of the areas of its two circular faces, इन दोनों के एरियाज का टू टाइम्स कर, थ्री टाइम्स कर दें तो वो इक्वल होगा। इज, इज मतलब कि इक्वल है, ट्वाइस मतलब दो गुना, दो गुना किसके, the area of the curve surface, मतलब जो यहाँ पर जो कर्व सरफेस है, ये वाला जो सरफेस है, इस कर्व सरफेस के एरिया के दो गुना है। बात समझ में आ रही है? मतलब कि जितना भी कर्व Surface Area होगा उसका दोगुना यदि करेंगे तब जाकर आएगा तीन गुना इन दोनों सर्कुलर फेसेस का सम का। ओके, मतलब यहाँ पर हम सॉल्यूशन करेंगे यहाँ पर, ठीक है। तो पहले बोला है हाइट दे दिया है और रेडियस पूछ रहा होगा, नहीं रेडियस नहीं पूछ रहा है, वॉल्यूम, वॉल्यूम पूछ रहा है। तो वॉल्यूम निकालने के लिए रेडियस निकालना पड़ेगा पहले, है कि नहीं। तो रेडियस को हम मान लेते हैं स्मॉल are, जो कि हमारा स्टैंडर्ड नोटेशन है स्मॉल are, तो स्मॉल are तो पता ही है। आगे बढ़ते हैं। सिंस हमें दिया हुआ है, सिंस क्या बोला है, सिंस दिया हुआ है कि थ्री टाइम्स, थ्री टाइम्स मतलब थ्री टाइम्स करेंगे यदि, और सम ऑफ थ्री टाइम्स यदि करते हैं sum of the, sum of the two circular faces, two circular faces is equal to दे दिया है, इज मतलब कि इक्वल टू, ठीक है, ये हमें समझिएगा ध्यान से, इज का मतलब है equal, twice the area of the curve surface, means twice the, twice मतलब दो गुना area of, area of the curved surface, curved surface, ठीक है। इसका मतलब कि यहाँ पर हम सबका वैल्यूज रख देंगे और यहाँ पे बन जाएगा एक इक्वेशन, और इक्वेशन से सॉल्व करके हम रेडियस निकाल लेंगे, ठीक है। तो three times sum of the two circular faces क्या होगा, तो हम जानते हैं एक सर्कुलर फेस का जो एरिया होता है वो पाई आर स्क्वायर होता है, दूसरे का भी होगा पाई आर स्क्वायर, दोनों का सम कर दिया हमने, into two times area of the curve surface. तो हम जानते हैं कर्व सरफेस क्या होता है, two pi r into h, means area of the sorry circumference of the base multiplied by H. Okay, अब यहाँ सॉल्व करते हैं तो देखिए यहाँ पर pi r square pi r square sum करेंगे तो टू पाई आर स्क्वायर हो जाएगा और two pi r square into three मतलब कि सिक्स पाई आर स्क्वायर हो जाएगा, है कि नहीं? ओके, इज इक्वल टू यहाँ पे हो जाएगा टू टू जब four, four pi, four pi and R H, ठीक है। एच की वैल्यू यहाँ पे मिल गई है टेन पॉइंट फाइव सेंटीमीटर, तो हम उसकी वैल्यू पुट करेंगे। बट यहाँ पर देखिए जब ऐसा लिखा हो ना तो यहीं पर आप कुछ कैंसिल आउट कर सकते हैं बोथ साइड्स में। देखिए दोनों तरफ ना मल्टीप्लाई हुआ है केवल, तभी और तभी हम जो है यहाँ पर कुछ कैंसिल आउट कर सकते हैं। कहने का मतलब जैसे मान लीजिए कि फोर अपान फाइव ऐसे दिया हो और इज इक्वल टू लिखा हो एट अपान टेन, तो आप क्या कर सकते हैं, यहाँ पर आप न्यूमरेटर से न्यूमरेटर में और डिनोमिनेटर से डिनोमिनेटर में कुछ डिवाइड कर सकते हैं, किसी कॉमन फैक्टर को कैंसिल आउट कर सकते हैं। जैसे कि फोर वन जा फोर, यहाँ पर कर सकते हैं फोर टू जा एट, फाइव वन जा फाइव, यहाँ कर सकते हैं फाइव टू जा टेन, ऐसा कर सकते हैं। और यही मतलब कि शॉर्टकट एक तरीका है जो कि सिंपल कर देगा क्वेश्चन को। तो यहाँ पर आपको इक्वेशन सॉल्व करना है तो करेगा पाई और पाई, ये दोनों को कैंसिल कर सकते हैं दोनों साइड से, मतलब बोथ साइड्स में ये पाई जो है कॉमन है इसलिए हम कैंसिल आउट कर देंगे। और यहाँ देखिए फोर और सिक्स में भी कुछ कॉमन फैक्टर होगा, वो टू है, टू टू जा फोर, टू थ्री जा सिक्स, तो ये और सिंपल हो गया और हमारा बन गया क्या three r square is equal to यहाँ मिल गया two R H, two R into H की वैल्यू कितना है टेन पॉइंट फाइव, लिख देते हैं आप टेन पॉइंट फाइव। अब यहाँ पर हमें मिलेगा क्या three into r square equal to मिल जाएगा टेन पॉइंट फाइव टू से मल्टीप्लाई करेंगे मिलेगा twenty one, twenty one R. अब एक्चुअली क्या करना है, हमें आर की वैल्यू फाइंड करना है, तो हम कैसे करेंगे, यहाँ पर एक आर आप कैंसिल आउट कर सकते हैं एब्सोल्युटली, लेकिन ऐसे करना सही नहीं होगा। तरीका मेन आपका ये है कि थ्री आर स्क्वायर और इसको पहले लेफ्ट में लाइए ट्वेंटी वन आर को, तो ये हो जाएगा minus twenty one r equal to इधर जीरो हो जाएगा। अब इसमें से कॉमन ले लीजिए मैक्सिमम, मैक्सिमम कॉमन होगा थ्री आर, तो यहाँ पर बचेगा आर माइनस, यहाँ बचेगा थ्री कॉमन लेंगे तो थ्री सेवन ट्वेंटी वन होता है। तो देखिए इन दोनों का प्रोडक्ट जो है, मतलब दोनों का जो मल्टीप्लिकेशन है वो जीरो आएगा। कब आएगा, तो इट इम्प्लाइज आइदर, या तो either three r is zero, three r zero होना चाहिए, r r minus seven zero होना चाहिए, मतलब दोनों में से कोई एक जब जीरो रहेगा तभी उनका मल्टीप्लिकेशन जीरो होगा ना। तो यहाँ से लॉजिक ये निकलता है और इस हिसाब से हम यहाँ पर आर की वैल्यू निकालेंगे जीरो, क्योंकि थ्री से डिवाइड करेंगे जीरो में तो जीरो ही आएगा, तो आर बराबर जीरो आएगा या फिर आर इक्वल टू आएगा सेवन। लेकिन हम जानते हैं कि आर की वैल्यू जीरो नहीं हो सकती, क्योंकि यहाँ पर आ, मतलब कि जो सिलेंडर है उसका बेस कुछ ना कुछ दिया हुआ है, कुछ है इसका मतलब है लेंथ, ठीक है। यहाँ पर लिख सकते हैं इट इम्प्लाइज ये जो है नॉट पॉसिबल, यहाँ लिख सकते हैं बस नॉट possible, ये पॉसिबल ही नहीं है, ठीक है। और ये r is equal to seven, this is answer. So r is equal to seven is the answer, means seven centimetre, r is equal to seven cent, sorry seven metre आएगा, सॉरी। देखिए सेवन मीटर क्यों आ रहा है, क्योंकि यहाँ पर देखिए मीटर में दिया हुआ है हाइट, तो एक, एक भी कोई यूनिट यदि दे दिया ना तो वो समझिए कि मीटर में ही आएगा फाइनल, दूसरा जो कोई भी निकालेंगे तो। तो आर इक्वल टू यहाँ पर सेवन मीटर ही आएगा। ओके, तो हम लोग रेडियस निकाल लिए, अब निकालना क्या है, वॉल्यूम फाइनली निकालना है हमें। तो volume of the cylinder equal to हो जाएगा pi r square h. Pi की वैल्यू आप लिख देंगे twenty two by seven into r square की वैल्यू मतलब कि सेवन का square means seven into seven into h, h की वैल्यू टेन पॉइंट फाइव, यहाँ पर सेवन वन सेवन और सेवन वन सेवन कैंसिल आउट हो जाएगा और ये बचेगा आपका, ओके यहाँ पर सेवन से मल्टीप्लाई करिए, सेवन टू जा फोर्टीन का four, one carry over, and seven two जा fourteen, one fifteen, one fifty four multiplied by ten point five. तो यहाँ मल्टीप्लाई कर लेते हैं वन फिफ्टी फोर में टेन पॉइंट फाइव से, देखिए मल्टीप्लाई करेंगे तो यहाँ फाइव हो जा ट्वेंटी का जीरो, टू कैरी ओवर, और ऐसे इसमें करिए four zero zero five twenty five, twenty five and two, twenty seven का seven, two carry over, and four one जा फोर एंड वन फाइव जा फाइव मीन्स नाइन हो गया, ये फाइव जीरो जा जीरो ही हो जाएगा, मतलब ऐसे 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 करिएगा, फाइव वन जा फाइव, फोर वन जा फोर, नाइन और नाइन और टू इलेवन का वन, वन कैरी ओवर, फिर ऐसे करेंगे वन जीरो जा जीरो हो जाएगा, फाइव वन जा five, five one, five one six, ठीक है, और वन इंटू वन कितना हो जाएगा, वन ही रहेगा, मतलब फाइनली हमारा आ जाएगा sixteen thousand one hundred seventy, but यहाँ पर डेसिमल एक लगा हुआ है तो डेसिमल यहाँ लगा देंगे, मतलब ये आ जाएगा वन थाउजेंड सिक्स हंड्रेड सेवनटीन क्या metre square, sorry metre cube, हम निकाल रहे हैं वॉल्यूम ना, वॉल्यूम यूनिट होता है मीटर क्यूब, तो ये हो जाएगा आपका answer, and this is the final answer, because यही पूछा है वॉल्यूम ऑफ द सिलेंडर क्या होता है। यहाँ पर एक बात और बताना चाहता हूँ मैं आपको, यहाँ पर जो हमने सॉल्व किया है रेडियस निकालने के लिए, यही आपका सही तरीका है, लेकिन यहाँ पर शॉर्टकट तरीका जो है एक और है, आप यहीं से कर दीजिए, मतलब यहाँ तक किए ना, यहीं से क्या करिए एक आर को कैंसिल कर दीजिए यहाँ पर, तो मिल जाएगा यहाँ पर r is equal to twenty one upon twenty one upon sorry three मिल जाएगा, और थ्री वन जा थ्री, थ्री सेवन जा ट्वेंटी वन, मतलब कि आर इज इक्वल टू यहाँ पर सेवन मीटर मिल गया डायरेक्ट। मतलब यहीं से आप जो है ये दोनों कर सकते हैं और r is equal to seven metre अब मिल जाएगा, लेकिन यहाँ पर दूसरा वाला जो आर है जीरो नहीं मिल पाएगा, ठीक है। तो ये सब जो कॉन्सेप्ट है ना वो समझते रहिए, क्योंकि आप जब आईआईटी का एग्जाम देंगे तो इसमें ये सब चीज़ें जाननी पड़ेंगी आपको। इसलिए मैं आपको पहले से ही हर क्वेश्चन में जो भी यदि आईआईटी लेवल का कुछ मिल रहा है और उसमें कॉन्सेप्ट है तो मैं पहले आपको बता देता हूँ, ताकि आप आगे चल के कहीं पर कंफ्यूज ना हो और कैसे किया जाता है ये आपको पता रहे। ओके, तो जैसे जैसे क्वेश्चन मिलेंगे इस तरीके के और जैसे कॉन्सेप्ट आएगा जो भी हायर लेवल में, जैसे हम जब नाइन्थ का सॉल्व करेंगे, फिर टेंथ का करेंगे, इलेवंथ का करेंगे, ट्वेल्थ का करेंगे, आपके साथ ही रहेंगे हम चार साल, ठीक है। यदि आप सेवन्थ, यदि आप इस समय गए होंगे, मतलब वीडियो जो बना रहा हूँ मैं ये, यदि मैं बना रहा हूँ ये वीडियो ट्वेंटी ट्वेंटी वन में जनवरी में, ठीक है, यदि आप इस समय एट्थ क्लास में होंगे तो मैं आपके साथ रहूँगा ट्वेल्थ तक, ओके, और उसके बाद भी आईआईटी लेवल की तैयारी करेंगे तब भी मैं साथ रहूँगा, okay. Thank you so much for watching, bye.